नावबजार प्रखन अंतरगत ग्राम पंचायट कंडा के बेराही टोला स्कूल प्रांगन में एक मई यानी मजदूर दिवस के अवसर पर जिला विधीक सेवा प्राधिकरण पलामों के निर्देशा नुसार पीलवी सुमंद कुमार महता के द्वारा जागरुकता शिविर क योजन किया गया जिसमें उन्होंने बताए कि भारत में पहली बार मजदूर दिवस 1923 में चैननाई में मनाया गया था मजदूर वो लोग होते हैं जो पैसे के बदले में कारे करते हैं चाहे वो इट को जोड़ने का कारे हो या ओफिशियल कारे हो साथ ही सुमंत कुमार महता ने बताया कि आज हमारा देश लगातार सभी शेत्रों में विकास कर रहा है जिसमें मजदूर लोगों का काफी योगदान है इसलिए मजदूर को मजबूर ना समझें आज समाज में गरीब इनसान को मजदूर समझा जाता है लेकिन हर वो वैक्ति मजदूर है जो काम के बदले में पैसा लेता है साथ ही उन्होंने बताया कि सरकार के निर्देशा नुसार मजदूर का काम करने का समय एक दिन में आठ घंटा होता है PLV सुमंत कुमार ने बताया कि DLSA के द्वारा ग्राम पंचायत तुकबेरा में विधीक सहायता केंद्र है जहाँ पर जाकर किसी भी समस्या का कानूनन सलाह ले सकते हैं कारकर में प्रेमचंदराम, विजैराम, शिवकुमार, पास्वान, पंकच प्रजापती के साथ कई लोग उपस्थित थे अपने प्रखन छेत्र से रिपोर्टिंग करने के लिए हमें कॉल करें हमारा नंबर है 800-2820-182